Hello everyone, C G P S C A B C D में आप सभी का फिर से स्वागत है। इस वीडियो में मैं फिर से आप सभी के लिए लेकर आ गया हूं सीजीएल दो हज़ार तेईस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। ठीक है, इससे पहले भी मैं एक वीडियो जो है ऑलरेडी डाल चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। अगर आप एसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। ठीक है, इस वीडियो सीरीज़ में हम क्या कर रहे हैं कि दो हज़ार तेईस में जितने भी एसएससी सीजीएल का टीयर वन में एग्जाम में जितने भी जीएस क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, जीके एंड जीएस के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे उन सभी क्वेश्चंस को मैं सॉल्यूशन बता रहा हूं। साथ ही साथ कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी इनमें इसमें मैं इंक्लूड कर रहा हूं ताकि आप सभी का रिवीजन भी हो जाए, साथ ही साथ प्रीवियस क्वेश्चन का एनालिसिस भी हो जाए। ये सारे क्वेश्चन जो है आपको ना केवल एसएससी सीजीएल में मदद करेगा, साथ ही साथ जो आरआरबी एनटीपीसी का जो एग्जाम आने वाला है उसमें भी आप सभी को बहुत मदद मिलेगा। तो इस वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहें इस पूरे वीडियो सीरीज में। अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी जरूर कर लें। ये जो हमारा वीडियो नंबर टू है ये एसएससी सीजीएल टीयर वन का जो चौदह जुलाई दो हज़ार चौबीस को सॉरी चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को जो सेकंड शिफ्ट में जो एग्जाम हुआ था, ठीक है, सेकंड शिफ्ट का जो एग्जाम हुआ था उसके पेपर्स हैं। तो इसको आप तैयारी अगर कर रहे हैं तो आप टेस्ट की तरह भी इसको दे सकते हैं और लास्ट में आप बताइएगा कि टोटल में से आपका कितना सही हो रहा है। और मैं जो कुछ भी यहाँ एक्स्ट्रा फैक्ट फैक्ट्स बता रहा हूँ उसको भी आप साथ साथ नोट डाउन करते चलिएगा। चलिए शुरू करते हैं और बढ़ते हैं आज का प्रश्न क्रमांक एक नंबर में। पहला प्रश्न है कि लाइनस कार्ल पॉलिंग को रासायनिक आबंध की प्रकृति और जटिल पदार्थों की संरचना की व्याख्या के लिए इसके अनुप्रयोग के क्षेत्र में उनके शोध के लिए रसायन विज्ञान में नोबेल प्राइज पुरस्कार दिया गया था। देखिए, मैं आप सभी को सबसे पहले ये बता दूं कि ये जो नोबेल प्राइज वाला सेक्शन होता है, ठीक है, यहां से आपको एसएससी सीजीएल में भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा और आरआरबी एनटीपीसी के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो इसको आप जरूर करके चले जाइएगा और कोशिश ये करिएगा कि जितना पुराने भी जो नोबेल प्राइज होते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं वहां से भी प्रश्न अधिक से अधिक बनाया जा सकता है। तो एटलीस्ट जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं उसको करके रखिएगा और जो लेटेस्ट वाला जो नोबेल प्राइज एक दो साल का दिया गया होता है आप उसको जरूर याद रखिएगा। ठीक है, तो अब ये प्रश्न जो है बताइए कि लाइनस कार्ल पॉलिंग को किस वर्ष नोबेल प्राइज दिया गया? राइट आंसर है उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, इनको उन्नीस सौ चौवन का नोबेल प्राइज दिया गया है। ठीक है, रसायन विज्ञान में आपको याद रखना है। आप सभी को पता ही होगा कि जो नोबेल प्राइज है इसकी शुरुआत उन्नीस सौ एक से हुआ था। ठीक है, और वर्तमान में ये छह क्षेत्रों में दिया जाता है, ये भी आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में कई बार से पूछा जाता है। अगर दो हज़ार तेईस का नोबेल प्राइज की बात किया जाए, ठीक है, दो हज़ार तेईस में नोबेल प्राइज की बात किया जाए तो आप इसका पूरा एक चार्ट प्रिपेयर कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे एक दो बता देता हूँ। जैसे अगर साहित्य की बात करूँ, लिटरेचर का, तो लिटरेचर का भी आपको याद रखना है। साहित्य के क्षेत्र में जॉन फॉसे को दिया गया था। ठीक है, किसको दिया गया था? तो जॉन फॉसे को दिया गया था, राइट। इसी तरह अगर एक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा कि पीस के लिए किसको मिला था, या फिर कह लीजिए कि नोबेल का शांति का पुरस्कार किसको मिला था, तो ये मिला था एक ईरानी कार्यकर्ता है नरगेस मोहम्मदी। ठीक है, मैं नाम लिख देता हूं यहाँ पे, नरगेस मोहम्मदी, इनको दिया गया था शांति के लिए नोबेल पुरस्कार। अर्थशास्त्र में दिया गया था क्लाउडिया गोल्डिन को। तो ये एटलीस्ट तीन याद रखिएगा, बाकी आप सारे चीज को भी, सारे नोबेल प्राइज को है उसको भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से किस राज्य या फिर संघ राज्यों में छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था? ठीक है, ये तब का है जब एग्जाम दो हज़ार तेईस में लिया गया था, उस समय की आपसे बात किया गया कि दो हज़ार तेईस में कहाँ किया गया था। ठीक, दो हज़ार तेईस में तो एग्जाम हुआ था, आपसे दो हज़ार बाईस का पूछा गया होगा, ठीक है, पुराना वाला, कि जब ये एग्जाम लिया गया था उस समय, मतलब यहाँ पे दिया गया कि छत्तीसवां राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया गया था, राजस्थान, नई दिल्ली, गुजरात या फिर केरल। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, गुजरात के अंदर छत्तीसवां राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था। अगर आपसे पूछ ले कि सैंतीसवां थर्टी सेवेंथ वाला जो है ये कहाँ पे खेला गया था, तो तेईस सैंतीसवें नंबर का है, ये दो हज़ार तेईस में खेला गया था राष्ट्रीय खेल, और कहाँ, तो गोवा के अंदर इस खेल को खेला गया था। ठीक है, याद रखिएगा। अड़तीस नंबर का अड़तीसवां अगर पूछ ले तो ये कहाँ, दो हज़ार चौबीस के अंदर, ठीक है, दो हज़ार चौबीस के अंदर, और ये कहाँ होगा, उत्तराखंड के अंदर, ठीक है, उत्तराखंड के अंदर। तो ये सभी प्रश्न आपको इस तरीके से याद करना है, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, तीसरा प्रश्न है स्क्रीन पर आप सभी के लिए कि न्यायाधीशों को एक उच्च न्यायालय से दूसरे न्यायालय में, ठीक है, जो न्यायाधीश होते हैं उनको एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरित करने का अधिकार किसके पास होता है? ये एक बहुत अच्छा प्रश्न है, ठीक है, पॉलिटी का प्रश्न है कह लीजिए कि अगर किसी एक उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश को दूसरे उच्च न्यायालय में अगर भेजना है तो ये कौन भेज सकता है? भारत के राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश, भारत के कानून मंत्री या फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो आपको कई लोग अगर इसको पढ़ेंगे नहीं तो आप भारत के मुख्य न्यायाधीश मार दोगे, लेकिन ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो काम कर सकता है भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो कर सकते हैं कि किसी एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को दूसरे उच्च न्यायालय में ट्रांसफर कर सकते हैं, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। कौन कर सकते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा यह क्रिया किया जा सकता है, ठीक है। और आप सभी को यह भी याद रखना है कि जो हाई कोर्ट होता है या फिर जो कह लीजिए उच्च न्यायालय होता है, ठीक है, हाई कोर्ट या उच्च न्यायालय, इसके लिए संविधान में कहां से कहां तक का आर्टिकल है, तो आपको याद रखना है दो सौ चौदह से लेके आर्टिकल जो दो सौ इकतीस तक है, ये उच्च न्यायालय से संबंधित होता है, ठीक है। और आर्टिकल दो सौ चौदह जो है ये आपको याद रखना है कि सभी जो ये दो सौ चौदह ये बताता है कि जितने भी भारत के राज्य हैं सभी के लिए एक उच्च न्यायालय, एक हाई कोर्ट होगा, ये आर्टिकल दो सौ चौदह कहता है, ठीक है। इसी तरह आपसे सुप्रीम कोर्ट के लिए भी कुछ आर्टिकल याद रखना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट के लिए आर्टिकल क्या है, तो सुप्रीम कोर्ट का जो आर्टिकल है आपको एक सौ चौबीस याद रखना है, ठीक है। जैसे ये दो सौ चौदह है, इसी को उलट देंगे, एक को पहले कर देंगे तो एक सौ चौबीस हो जाएगा, और ये एक सौ चौबीस जो है सुप्रीम कोर्ट के लिए है, और इसके अनुसार भारत के लिए एक सुप्रीम कोर्ट होगा, ये आर्टिकल एक सौ चौबीस कहता है, ठीक है। तो ये दोनों आर्टिकल को आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। फोर्थ क्वेश्चन है कि भारत के गणतंत्र दिवस समारोह में लगातार किन दो वर्षों में मुख्य अतिथि नहीं आया था, ठीक है। ये भी एक अच्छा प्रश्न है। उस समय का प्रश्न ये गया था क्योंकि हमको पता है कि जितने बार भी रिपब्लिक डे होता है, रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन होता है भारत का, ठीक है, गणतंत्र दिवस छब्बीस जनवरी को, उस दिन किसी न किसी देश के जो मुख्य किसी न किसी देश के बड़े लीडर को चीफ गेस्ट के रूप में इनवाइट किया जाता है। तो कौन से दो हज़ार उन्नीस बीस में, बीस इक्कीस में, अट्ठारह उन्नीस में या फिर इक्कीस बाईस में, किस में नहीं आए थे? तो दो हज़ार इक्कीस और बाईस, क्योंकि वो कोविड का पीरियड था, ठीक है, कोविड के पीरियड होने के कारण किसी भी अतिथि को इन्वाइट नहीं किया गया था। तो एक चीज आप याद रखिएगा कि जो दो हज़ार चौबीस का रिपब्लिक डे था, दो हज़ार चौबीस का जो गणतंत्र दिवस था, इसमें किसको बुलाया गया था? तो आपको याद रखना है जो फ्रांस का, ठीक है, जो फ्रेंच प्रेसिडेंट हैं, जो फ्रांस के जो राष्ट्रपति थे, जिनका नाम नाम था इमैनुअल मैक्रोन, नाम याद रखिएगा इमैनुअल मैक्रोन, ठीक है, इनको दो हज़ार चौबीस का जो गणतंत्र दिवस समारोह था उसमें बुलाया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पांचवा, पांचवा प्रश्न है कि अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस दो हज़ार इक्कीस कब मनाया गया था? ये भी अच्छा प्रश्न है, कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो दिन दिवस वाला जो टॉपिक है यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं एस एस सी सी जी एल या फिर R R B N T P C या किसी भी एग्जाम का, तो ये जो डे वाला जो है, दिवस वाला जो सेक्शन होता है, इसको आपको एक बार पढ़ के जरूर रखना चाहिए, याद करके रखना चाहिए, ठीक है। कब मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस? तेरह अक्टूबर, चौदह अक्टूबर, ग्यारह अक्टूबर या फिर बारह अक्टूबर। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, ग्यारह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, बताइएगा, चलिए इसका बताइएगा कि महिला दिवस, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है, कमेंट करके बताइएगा। और हाँ, एक चीज तो आपको याद ही रखना है कि वर्तमान में ही एक करंट अफेयर का पार्ट है कि एक चीज घोषित किया गया है कि संविधान हत्या दिवस, ठीक है, इस क्वेश्चन को याद रखिएगा, संविधान हत्या दिवस किस दिन को मनाए जाने के लिए घोषित किया गया है, ठीक है, संविधान हत्या दिवस, कमेंट करके आप लोग ये दोनों का आंसर जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए छठवां प्रश्न है, खाली स्थान हवा, प्रकाश, नमी या भोजन को खराब करने वाली जीवाणुिक क्रिया के संपर्क में आने पर वसा और तेलों के पूर्ण या फिर अपूर्ण ऑक्सीकरण या जल अपघटन की एक प्रक्रिया है। यह साइंस का एक प्रश्न है जो कि एक अच्छा प्रश्न है, ठीक है। बताना है कि ऐसी कौन सी प्रक्रिया है इसमें, ठीक है, जो क्या करता है, हवा, प्रकाश, नमी या भोजन को खराब करने के लिए जीवाणुिक क्रिया के संपर्क में आने से वसा और तेलों का पूर्ण ऑक्सीकरण करने का कार्य करता है। स्वतः अपचयन, विकृत गंधन, स्वतः ऑक्सीकरण या फिर हाइड्रोजनन, ठीक है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, इसको कहते हैं विकृति गंधन, ठीक है। इस चारों में से एक जो हाइड्रोजनन जो है, जिसको हाइड्रोजनेशन कहते हैं, इसको आपको याद रखना चाहिए। हाइड्रोजनीकरण भी इसको कहते हैं, हाइड्रोजनेशन या फिर हाइड्रोजनन कह लीजिए या फिर हाइड्रोजनीकरण कहते हैं। इस प्रक्रिया में क्या होता है, जैसे आपने सुना भी होगा, एग्जाम्पल के तौर पे देखेंगे, जो ये क्या करता है, जो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, ठीक है, क्या बोल रहा हूं मैं कि जो असंतृप्त, ठीक है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन्स को असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को संतृप्त यौगिक में या फिर संतृप्त हाइड्रोकार्बन में बदलने की प्रक्रिया होती है, ठीक है, याद रखिएगा। क्या? हाइड्रोजनेशन या फिर हाइड्रोजनीकरण। जैसे आपने सुना होगा जो वेजिटेबल ऑयल होता है, ठीक है, वेजिटेबल ऑयल को हाइड्रोजन इसमें दिया जाता है, ठीक है ना, हाइड्रोजन इसमें जोड़कर और इसको वेजिटेबल घी में बदला जाता है, ठीक है, वेजिटेबल घी। डालडा आपने सुना होगा, जो डालडा होता है वही वेजिटेबल घी होता है। तो ये हाइड्रोजनेशन की प्रक्रिया के बाद ही ऐसा संभव हो पाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवंथ, सातवां प्रश्न है स्क्रीन के ऊपर कि एक तत्व एक्स की परमाणु संख्या क्या होगी जो आवर्त दो और समूह सत्रह में उपस्थित होता है। ये भी केमिस्ट्री का एक बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ऐसा प्रश्न कई बार से पूछा जाता है। पहली बात तो याद रखिएगा कि अगर कोई तत्व समूह सॉरी समूह सत्रह में है, अगर कोई भी तत्व ग्रुप सेवनटीन का अगर तत्व है तो उसका जब इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन निकालोगे आप, ठीक है, इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन अगर आप निकालोगे तो याद रखिएगा जो आउटर मोस्ट सेल होगा, जो, जो सबसे बाह्यतम कोश होगा, ठीक है, बाह्यतम कोश में आपको सात इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेगा, ठीक है, क्या बोल रहा हूँ, सात इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए ये पहला वाला जो है ये सात दिया हुआ है, तो सात को जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो कैसे करोगे भाई, पहले दो, पहला सेल में दो, उसके बाद वाले में पांच भरा जाएगा। आठ का अगर करोगे तो सबसे पहला सेल में दो भरा जाएगा, उसके बाद वाले में छह आएगा। दस का करोगे तो इसका पहले सेल में दो होता है, इसके बाद आठ होता है। ये जो चौथा ऑप्शन है नौवां, इस नौ का ही जब आप इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालेंगे तो दो और सात आएगा। मतलब आप ये कह सकते हो कि जो फोर्थ ऑप्शन है जिसका परमाणु क्रमांक नौ है, ये कैस किसका है, तो समूह दो में और सॉरी आवर्त दो में और समूह सत्रहवें नंबर पे आएगा, इसीलिए इसका आंसर ऑप्शन नंबर फोर्थ बिल्कुल राइट होगा। कैसे पता करेंगे कि दूसरे आवर्त में, तो ये पहला जितना सेल नंबर होगा, ये पहला सेल हो गया, ये दूसरा सेल हो गया, तो ये हमारा आवर्त दो हो गया। लास्ट वाले में जितना आपका सात आया तो वो किसका, वो समूह को बताता है, सत्रहवें नंबर का समूह बताता है। अब आप लोग कमेंट करके बताइए कि कौन सा ऐसा परमाणु होता है, ठीक है, कौन सा ऐसा एटम है जिनका परमाणु संख्या नौ होता है, सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। चलिए आठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसकी स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में बंबई में हुई थी? ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। बताना है कि अठारह सौ पचहत्तर में कौन सी संस्था की स्थापना बंबई में हुई थी? अलीगढ़ आंदोलन, सत्यशोधक समाज, आर्य समाज या फिर Brahmo Samaj. Right answer option number तीन, जो आर्य समाज है उसकी स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में, ठीक है, याद रखिएगा अठारह सौ पचहत्तर में बंबई में हुई थी। और आर्य समाज की स्थापना किसने किया था, तो I think आप सभी को पता होगा, स्वामी दयानंद सरस्वती, ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती जो हैं वो आर्य समाज के संस्थापक हैं, याद रखना है, ठीक है। ये जो अलीगढ़ आंदोलन है इसका जो स्थापना कह लीजिए, इसका अठारह सौ अलीगढ़ आंदोलन का स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में ही, लेकिन यह मुंबई में नहीं हुआ था, कहाँ कह लीजिए कि यह अलीगढ़ में हुआ था। और इसका स्थापना किसने किया था, तो सर सैयद अहमद खां, नाम आपको याद रखना है। जो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी है उनको भी शायद इन्होंने ही बनाया था, एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, सर सैयद अहमद खां, ठीक है, याद रखना है। सत्य शोधक समाज का स्थापना किसने किया था? तो ये अठारह सौ तिहत्तर में हुआ था। सत्य शोधक समाज की स्थापना अठारह सौ तिहत्तर में ज्योतिबा फुले के द्वारा किया गया था, ठीक है, ज्योतिबा फुले के द्वारा किया गया था। ब्रह्म समाज तो सबसे कॉमन है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है। अठारह सौ अट्ठाईस में किसके द्वारा? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा। कमेंट करके आप लोग एक बताइएगा कि सती प्रथा पर बैन लगाने में किसका हाथ था और उस समय गवर्नर जनरल भारत का कौन था, आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो इसका आंसर था ऑप्शन नंबर तीन, आर्य समाज, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौवां की ओर। नौवां प्रश्न है कि उत्तर पश्चिम में पठानों ने किसके नेतृत्व में लाल कुर्ती रेड शर्ट के नाम से मशहूर खुदाई खिदमतगार संस्था की स्थापना की थी? यह भी एक अच्छा प्रश्न है, कई बार पूछा जा चुका है। खुदाई खिदमतगार नामक जो संस्था है उसकी स्थापना किसने किया था? खान अब्दुल गफार खान, हसरत मोहानी, एम ए अंसार या फिर Mohammad Ali. Right answer option number एक, खान अब्दुल गफार खान। इन्होंने ही लाल कुर्ती या फिर रेड शर्ट के नाम से मशहूर खुदाई खिदमतगार संस्था की स्थापना कब किया था? तो ये भी डेट याद रखिएगा, उन्नीस सौ उनतीस में, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में इसकी स्थापना किया था। दसवां प्रश्न है, फिशर के मात्रा सिद्धांत को उनके द्वारा खाली स्थान के रूप में दिए गए प्रसिद्ध समीकरण के माध्यम से समझाया गया। इसको हम बोलते हैं Fisher's Fisher's equation of exchange, ठीक है, फिशर्स इक्वेशन ऑफ एक्सचेंज के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये इक्वेशन क्या है? तो M V equals to P T, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल राइट है, M V equals to P T, जिसमें जो एम है, एम रिप्रेजेंट करता है किसको? तो मनी सप्लाई को। कितने मनी का सप्लाई किया गया है, तो सप्लाइड मनी को रिप्रेजेंट किया जाता है एम से। वी का मतलब होता है वेलोसिटी ऑफ मनी, ठीक है, वेलोसिटी ऑफ मनी। और जो यहाँ पे पी आप देख रहे हैं, ठीक है, ये जो पी है, इस पी का मतलब क्या होता है? तो प्राइस लेवल, ठीक है, प्राइस लेवल को रिप्रेजेंट करता है। और लास्ट में आ गया टी, तो टी रिप्रेजेंट करता है ट्रांजैक्शन को, ठीक है। तो ये एक इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन था, आपको याद रखना है। चलिए दसवां प्रश्न हो गया। ग्यारहवां ग्यारह नंबर का प्रश्न है कि जनवरी दो हज़ार बाईस में किस राज्य सरकार ने दिव्यांग व्यक्तियों पी डब्ल्यू डी एस के सशक्तिकरण के लिए अपनी एकीकृत पहल भीम भोई भिनख्यामा समर्थ अभियान बी बी एस ए को जो अगले पांच वर्ष के लिए बढ़ाया गया है, ठीक है, कौन सी राज्य के द्वारा? झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल या Manipur. Right answer option number option number दो, ठीक है, उड़ीसा सरकार के द्वारा बी बी एस ए इस योजना को पांच वर्ष के लिए बढ़ाया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे पूछता हूं कि बताइए कि जो भारत का कौन सी, मतलब किस राज्य की राज्य सरकार, किस राज्य की राज्य सरकार है जिसने राजीव गांधी नागरिक अभय हस्तभय योजना को चलाया, ठीक है, हस्तम योजना को चलाया, शुरू किया है। मैं नाम लिख देता हूं, क्या नाम है, तो शॉर्ट में मैं लिखता हूं राजीव गांधी नागरिक अभय नागरिक अभय हस्तम योजना, इस योजना को किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है बताना है आपको। राज्य सरकार का नाम कि कौन से राज्य में इसको चलाया गया है आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलिए बारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारतीय संविधान में रिपब्लिक गणतंत्र शब्द का अर्थ बताता है? ठीक है, हमारा जो देश है एक गणतंत्र देश है, एक रिपब्लिक कंट्री है, किसके कौन सा ऐसा शब्द है संविधान में जिसकी माध्यम से हम कहते हैं कि हमारा जो देश है भारतीय संविधान में यहाँ भी हमारा जो देश है वो रिपब्लिक है? मनोनीत प्रमुख, अधीनस्थ प्रमुख, निर्वाचित प्रमुख या फिर वंशानुगत प्रमुख। ऑप्शन नंबर तीन जो है बिल्कुल राइट है, ठीक है, निर्वाचित प्रमुख। हमारे देश में आप जानते हैं कि जो पी एम है उनका भी एक सांसद के रूप में के लिए एक इलेक्शन के थ्रू ही वो चुने जाते हैं। इनके बाद वो बहुमत साबित करने के बाद प्रधानमंत्री पद पे होते हैं, मतलब एक निर्वाचित होते हैं, कोई वंशन वंशानुक्रम में उनको कह लीजिए कि एक राजा की पदवी नहीं दी गया है, ठीक है। हमारे देश में कैसा है, एक संविधान है, रिपब्लिक कंट्री है, जहां पे लोगों के द्वारा चुने जाते हैं, इसलिए एक निर्वाचित प्रमुख होने के कारण हमारा जो देश है एक रिपब्लिक है, एक गणतंत्र है। एक क्वेश्चन बहुत ही अच्छा पूछता हूं जो कि इंपॉर्टेंट है और कई सारे एग्जाम में पूछा जाता है। आप सभी को पता है कि हमारे संविधान का जो प्रस्तावना है उसमें कुछ शब्दों को जोड़ा गया था। कौन कौन से शब्द? समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी हो गया, धर्मनिरपेक्ष, एकता, अखंडता, ठीक है, इन शब्दों को जोड़ा गया था। अब आपसे प्रश्न ये पूछूंगा कि ये जो शब्द हैं इनको कब भारतीय संविधान के प्रस्तावना में जोड़ा गया और किस संविधान से, ठीक है, किस संविधान संशोधन के माध्यम से इन शब्दों को जोड़ा गया, ये सब आंसर जो है आप लोग कमेंट करिएगा, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरहवां प्रश्न है कि मृच्छकटिका नामक जो नाटक है इसको किसने लिखा था? अमर सिन्हा ने, शूद्रक ने, कालिदास ने या फिर भास ने? किस तरह? Right answer option number two, आप सभी को पता है मृच्छकटिका है, कटिका जो है इसका हिंदी का हिंदी में मतलब होता है मिट्टी का खिलौना, मिट्टी का खिलौना। और इसको लिखा किसने था? तो शूद्रक ने लिखा था, ठीक है। एक प्रश्न और याद रखिएगा जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है, एक आपने बुक सुना होगा लाइफ डिवाइन, ठीक है, लाइफ डिवाइन, इसको किसने लिखा था? तो श्री अरविंद घोष जी ने लिखा था, ठीक है, अरविंद घोष, लाइफ डिवाइन। अब क्वेश्चन यहां से आपसे पूछता हूं कि इसका उल्टा बताइए कि ये डिवाइन लाइफ है, ठीक है, एक बुक ये भी है डिवाइन लाइफ, इसको किसके द्वारा लिखा गया है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, दो हज़ार बीस ओलंपिक खेलों का आयोजन स्थल क्या था? यह भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ओलंपिक के बारे में आपको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना है। जितना इंपॉर्टेंट आप नोबेल प्राइज को देंगे उतना ही इंपॉर्टेंस जो है आपको ओलंपिक से संबंधित प्रश्न भी पढ़ के जाना है, ठीक, क्योंकि ओलंपिक से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। यह भी पूछा जाता है कि आयोजन कहाँ हुआ था, कब, दो हज़ार बीस की बात हो रहा है। आप सभी को पता है ओलंपिक जो है प्रति चार वर्ष में होता है, इससे पहले दो हज़ार बीस में हुआ था, तो अभी दो हज़ार चौबीस में हो रहा होगा और हो रहा है, ठीक है। कहाँ हुआ था? सिडनी, रियो, लॉस एंजलिस या फिर Tokyo. Right answer option number D, ठीक है। दो हज़ार बीस का कहाँ हुआ था? टोक्यो के अंदर हुआ था, जापान टोक्यो के अंदर।
जापान टोक्यो में। अब क्वेश्चन यहां से है कि दो हज़ार चौबीस वाला जो अभी हो रहा है, दो हज़ार चौबीस का ओलंपिक कहाँ हो रहा है? तो दो हज़ार चौबीस का ओलंपिक जो है पेरिस के अंदर हो रहा है। ठीक है, कहाँ हो रहा है? पेरिस फ्रांस में हो रहा है। अब क्वेश्चन आपसे आता है कि दो हज़ार चौबीस के बाद आएगा कहाँ? दो हज़ार अट्ठाईस में। दो हज़ार अट्ठाईस का ओलंपिक कहाँ होने वाला है, कमेंट करके आप लोग बताइएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां, पंद्रह नंबर का प्रश्न है कि आधुनिक औद्योगिक प्रणाली के उदय से पहले भारतीय निर्यात में मुख्य रूप से खाली स्थान जैसे निर्माण शामिल थे। ठीक है, मतलब जब आधुनिक औद्योगिक प्रणाली का स्टार्टिंग हुआ उससे पहले भारत में कौन सी ऐसी चीजें थी जिसका निर्यात जो है होता था? सूती और रेशमी वस्त्र, हल्की मशीनरी, इलेक्ट्रिकल्स या फिर रसायन। राइट आंसर, इस सब का आंसर आप अपने अनुमान से भी लगा सकते थे। सूती और रेशमी कपड़ों का ही निर्यात भारत से किया जाता था। ठीक है, औद्योगिकीकरण से पहले। चलिए एक चीज मैं यहां से आपसे कुछ बताता हूं जो आपको याद रखना चाहिए कि भारत में आधुनिक रूप से, ठीक है, भारत में आधुनिक ढंग से सूत्री सॉरी सूती वस्त्र का जो सबसे पहला मिल लगाया गया था, सूती वस्त्र का सबसे पहला मिल जो कि आधुनिक रूप से विकसित था, वो कहाँ लगाया गया था? तो आपको याद रखना है अठारह सौ अठारह के अंदर लगाया गया था। तो कलकत्ता के पास एक जगह था, ठीक है, कलकत्ता के पास एक जगह था, फोर्ट ग्लास्टर कहा जाता था, फोर्ट ग्लास्टर, वहीं पर लगाया गया था। हालांकि ये सफल नहीं रहा था, ये असफल हो गया था, लेकिन बाद में सन अठारह सौ चौवन में, ठीक है, बाद में सन अठारह सौ चौवन में किसके द्वारा? तो कवास जी जो डाबर हैं, याद रखिएगा कवास जी डाबर, इनके द्वारा एक सूती वस्त्र का मिल लगाया गया आधुनिक रूप से, कहां में? बंबई में। ये वाला जो है सबसे सफल, भारत का सबसे मतलब भारत का पहला सफल सूती वस्त्र उद्योग अठारह सौ चौवन में कवास जी डाबर द्वारा बंबई में लगाया गया था और इसका उत्पादन जो है अठारह सौ छप्पन से शुरू हुआ था, याद रखना है। ठीक है, सोलह नंबर का प्रश्न है कि खाली स्थान का दासकथिया नृत्य ऐतिहासिक और पौराणिक कथाओं घटनाओं को चित्रित करते हुए दो पुरुषों द्वारा किया जाने वाला एक आधुनिक एक आदिवासी नृत्य है। ठीक है, कौन सा सॉरी दासकथिया नृत्य जो है बेसिकली क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि किस राज्य के आदिवासियों द्वारा खेला जाता है? गुजरात, गोवा, ओडिशा या फिर Uttar Pradesh. Right answer option number तीसरा है, ओडिशा के अंदर दासकथिया नृत्य जो है खेला जाता है दो जनजाति पुरुषों के द्वारा, याद रखिएगा। मणिपुरी आप लोग सुना होगा, ठीक है, ये जो मणिपुरी है इसमें, ठीक है, यहां से एक प्रश्न आपको याद रखना है। सबसे पहली बात, मणिपुरी जाने से पहले यहां पे एक चीज आपको मैं एक चीज और बता देता हूं, याद क्या रखना है कि जो उड़ीसा है, ठीक है, यहां पे कुछ एक्स्ट्रा चीज मैं बता रहा हूं जो आपको याद रखना चाहिए। मणिपुर का कुछ ऐसे नृत्य का नाम बताता हूं जो आपको याद रखना है, जो खेलकूद और युद्ध नृत्य से संबंधित माना जाता है और एग्जाम में पूछा जाता है। मणिपुर का एक नृत्य आपको याद रखना है थंगटा नृत्य, ठीक है, थंगटा नृत्य मणिपुर का है। और एक और याद रख सकते हैं केरल का, ठीक है, केरल का एक नृत्य है जो कि एक, उसको मार्शल आर्ट भी कहा जाता है, जिसका नाम है कलारी पट्टू, ठीक है, कलारी पट्टू, ठीक है, याद रखिएगा, यहां से एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रहवां, सत्रह नंबर का प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक शैवाल है, और ये प्रश्न जो है मैं ऑलरेडी कर चुका हूं, ठीक है। जो इससे पहले वाला वीडियो है उसमें क्वेश्चन नंबर वन ही था जो सभी तरह के शैवालों का एक सामान्य नाम को बताया था, ठीक है। तो याद रखिएगा जो लाल शैवाल होते हैं उसको रोडोफाइसी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर तीन जो है बिल्कुल राइट आंसर है, रोडोफाइसी। क्वेश्चन नंबर अठारह है, नृत्याचार्य पुरस्कार, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार और कालिदास सम्मान से सम्मानित गुरु विपिन सिंह किस शास्त्रीय नृत्य को बढ़ावा देने के लिए प्रसिद्ध थे? ओडिसी, कुचिपुड़ी, कथक या फिर मणिपुरी। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मणिपुरी के लिए ये प्रसिद्ध थे, ठीक है, याद रखिएगा। आ, कुछ और भी अगर याद रखना है तो रख सकते हैं। मणिपुरी जो ये जो मणिपुरी नृत्य है इसको पुनर्जीवित करने का श्रेय किसको जाता है? तो मणिपुर के एक राजा थे जिनका नाम था राजा चंद्र, ठीक है, इन्होंने ही कह लीजिए कि मणिपुरी को पुनर्जीवित करने का काम किया है। एक क्वेश्चन पूछता हूं, बताइए कि जो मोहिनीअट्टम है, मोहिनीअट्टम और कथकली, मोहिनीअट्टम और कथकली ये दोनों जो नृत्य है ये भारत के किस राज्य की प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? कमेंट करके आपको बताना है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक उन्नीसवां। उन्नीस नंबर का प्रश्न है, शकूर खान और पंडित राम नारायण जैसे संगीतकारों ने निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाया? इंपॉर्टेंट प्रश्न। देखिए अगर आप एस एस सी या फिर आर आर बी एन टी पी सी का एग्जाम दे रहे हैं या तैयारी कर रहे हैं तो आर्ट एंड कल्चर, ठीक है, आर्ट एंड कल्चर एक ऐसा टॉपिक है जहां से आपको तीन से चार प्रश्न देखने को मिलते ही हैं, तो आप आर्ट एंड कल्चर जरूर पढ़ के जाइएगा। अब आते हैं इस सवाल में कि शकूर खान और पंडित राम नारायण मिश्र जो हैं, सॉरी पंडित राम नारायण, ये ऐसे संगीतकार कौन से वाद्य यंत्र बजाते थे? शहनाई, वीणा, गिटार या फिर sarangi. Option number D right answer है, ये लोग जो हैं सारंगी के वादक हैं, ठीक है, याद रखिएगा। शहनाई में अगर जाएंगे तो आपने एक नाम सुना होगा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, ठीक है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो शहनाई से, ठीक है, एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। अब क्वेश्चन एक पूछता हूं कि बताइए कि जो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां हैं इनको, सॉरी इसका तो मैं आंसर ही बता दिया, दो हज़ार एक में इनको भारत रत्न दिया गया था, ठीक है, याद रखना है। पूछा गया है ये भी कि जो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां हैं उनको भारत रत्न कब दिया गया था? तो दो हज़ार एक में दिया गया था। वीणा के लिए आपको एस बालकृष्णन नाम याद रखना है, एक बहुत चर्चित नाम जो वीणा वादक हैं, एस बालकृष्णन, ठीक है। अब सितार का एक आपको नाम बताता हूं जो कि पूछा जाता है एग्जाम में कई बार से, याद रखना है सितार में पंडित रविशंकर, ठीक है, पंडित रविशंकर, ये एक सितार वादक हैं जो कि कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, आपको इनका नाम याद होना चाहिए। चलिए बीसवां प्रश्न अब बढ़ जाते हैं। बीसवां प्रश्न है, बताइए कि निम्नलिखित में से हिमालय की किस उपखंड में कंचनजंगा पर्वत स्थित है? यह भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कंचनजंगा पर्वत जो है वो हिमालय के किस उपखंड में स्थित है? अरुणाचल हिमालय, कश्मीर हिमालय, दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय या फिर हिमाचल और उत्तरांचल उत्तरांचल हिमालय। ऑप्शन नंबर तीन सही है, ये दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय का पार्ट है कंचनजंगा। ठीक है, तो कंचनजंगा जो है कह लीजिए कि भारत में, ठीक है, भारत में स्थित सबसे ऊंचा, ठीक है, भारत में सबसे ऊंचा पर्वत है। ठीक है, याद रखिएगा, भारत में स्थित सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? तो कंचनजंगा। ये है कहाँ? तो आपको सिक्किम में देखने को मिलेगा। ठीक है, सिक्किम में। अब आपको यहां से कुछ प्रश्न आपसे पूछता हूं, बताइए कि हमको पता है कि एवरेस्ट जो है वो दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है, एवरेस्ट, इसकी ऊंचाई कितनी है? ये सबसे पहला नंबर पर ऊंचा कौन सा आता है? एवरेस्ट। दूसरे नंबर पे आता है के टू। ठीक है, आपने नाम तो सुना होगा के टू। अब आपको एवरेस्ट और के टू इन दोनों की ऊंचाई आपको कमेंट करके बताना है। ठीक है, जो कंचनजंगा है इसकी ऊंचाई आप याद रखिएगा पचासी छियासी मीटर, पचासी छियासी मीटर। ठीक है, चलिए अब हम इक्कीसवां प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इक्कीसवां नंबर का प्रश्न है कि दिए गए विकल्प में असत्य कथन कौन सा है, चयन कीजिए। कायांतरित चट्टानें साधारण रूप से पृथ्वी की सतह के काफी नीचे होने, उच्च तापमान और इसके ऊपर चट्टान की परतों के अधिक दाब के कारण बन जाती है। यह कथन जो है सही है। फिर दूसरा है बैकाल चट्टानें विलयन से अवक्षेपित घुलित सामग्री से बनती है, यह कथन असत्य है, इसीलिए ऑप्शन नंबर टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और तीसरा कथन जो है अवसादी चट्टानें जल निकायों के भीतर और पृथ्वी की सतह पर उस सामग्री के जमाव और उसके सीमेंटीकरण से बनता है, यह कथन भी सही है। और चौथा है मैग्मा या लावा के ठंडा होने और जमने से आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। बाकी के दूसरा विकल्प के अलावा पहला, तीसरा और चौथा विकल्प सही है। ठीक है, याद रखिएगा। बाईसवां प्रश्न है कि पंद्रह सौ अट्ठाईस में चंदेरी के युद्ध में निम्नलिखित में से किसकी हार हुई थी? ठीक है, यहां से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। शेरशाह सूरी, सिकंदर लोदी, मेदिनी राय या फिर बाबर, किसकी हार हुई थी? ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हुआ था। ये जो पंद्रह सौ अट्ठाईस का जो चंदेरी का युद्ध हुआ था, ठीक है, चंदेरी का युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था, पहली बात तो ये तो ये बाबर वर्सेस मेदिनी राय, ठीक है, बाबर वर्सेस मेदिनी राय के बीच में हुआ था और मेदिनी राय की इसमें हार हुई थी। ये युद्ध हुआ कब था? पंद्रह सौ अट्ठाईस के अंदर हुआ था। ठीक है, और आपको याद रखना है कि जो हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में एक युद्ध हुआ था, हुमायूं और शेरशाह, एक महत्वपूर्ण युद्ध हुआ था जिसमें शेरशाह जो है विजयी हो गया था। उस युद्ध का नाम था चौसा का युद्ध। कौन सा? चौसा का युद्ध। और ये हुआ कब था, तो डेट आपको याद रखना है, ये याद रखना है पंद्रह सौ उनचालीस में ये युद्ध हुआ था। एक आपसे युद्ध पूछता हूं, बहुत आसान सा, बहुत कॉमन सा, अगर आप तैयारी करना शुरू किए होंगे या फिर तैयारी की है तो आपको पता होगा। बताइएगा कि हल्दी घाटी, ठीक है, हल्दी घाटी का जो पहला युद्ध है कब और किसके बीच में हुआ था, कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, चलिए तेईसवां प्रश्न, प्रश्न क्रमांक तेईस है कि आई बी ई एफ दो हज़ार इक्कीस के अनुसार भारतीय औषधि उद्योग मात्रा के आधार पर दुनिया में खाली स्थान पर है, पांचवां, ग्यारहवां, तीसरा या नौवां। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। तीसरा, जब ये एग्जाम हुआ था दो हज़ार तेईस में, उस समय का एक करंट अफेयर था, याद रखिएगा, ठीक है, वर्तमान का नहीं है, उस समय का करंट अफेयर था, इसलिए आपको उस तरीके से ही सोचना पड़ेगा। इसका आंसर ऑप्शन नंबर तीन है। चौबीसवां प्रश्न है, के ए नजीब बनाम भारत संघ का जो मामला है निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत अधिकारों से उल्लंघन से संबंधित है? अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद उन्नीस या फिर अनुच्छेद चौदह। ठीक है, तो ये जो मामला था ये बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। ये मामला किससे संबंधित है? तो आर्टिकल इक्कीस जो अनुच्छेद उन्नीस है, और अनुच्छेद उन्नीस आप सभी को पता है कि किससे, सॉरी अनुच्छेद इक्कीस आप सभी को पता होना चाहिए किससे संबंधित है, तो ये प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित है। ठीक है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित है, और इसी मामले के कारण ये जो है इंपॉर्टेंट हो गया था और एग्जाम में पूछा गया था। अनुच्छेद सोलह आप सभी को पता ही है, लोक नियोजन में अवसर की समता, लोक नियोजन में अवसर की समानता से संबंधित है कौन सा? अनुच्छेद सोलह। ठीक है, अनुच्छेद उन्नीस, चलिए इसको कमेंट करके बताइएगा कि अनुच्छेद उन्नीस जो है किससे संबंधित है। अनुच्छेद चौदह तो आप जानते ही हैं सब लोग, विधि के समक्ष समता से संबंधित है, विधि के समक्ष समता या फिर समानता। ठीक है, अनुच्छेद उन्नीस किससे संबंधित है आप सभी लोग कमेंट करके बताइए। अब हम चलते हैं पच्चीसवां और आखिरी प्रश्न इस वीडियो का, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा तिब्बती बर्मी भाषा परिवार से संबंधित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तुलु, असमिया, उड़िया या फिर त्रिपुरी। ऑप्शन नंबर चौथा बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, जो त्रिपुरी भाषा है वो तिब्बती बर्मी भाषा परिवार से संबंधित है। तुलु भाषा तो आप सभी को पता होगा, ये तुलु किससे, तो ये कर्नाटक से संबंधित है। ठीक है, ये कर्नाटक का, कर्नाटक राज्य से की एक भाषा है, क्षेत्रीय भाषा है तुलु। ठीक है, आपको याद रखना चाहिए। क्वेश्चन आपसे पूछता हूं कि जो तेलुगु भाषा है, तेलुगु भाषा ये किस राज्य में बोला जाता है? आपको राज्य कमेंट करके बताना है कि तेलुगु भाषा भारत के किस राज्य में बोला जाता है। तो इस प्रकार हमने जो सत्रह जुलाई का, सॉरी चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को जो एग्जाम हुआ एसएससी सीजीएल का सेकंड शिफ्ट का, ठीक है, उसका हमने पच्चीस प्रश्नों का जीएसजीके के प्रश्नों को देखा। इसमें से आपका कितना सही हुआ, एक्स्ट्रा फैक्ट जो फैक्ट जो मैंने बताया उसको आप नोट डाउन करके रखिए। ठीक है, बहुत ऐसे ही आपको रिवीजन कराऊंगा। आ, मिलते हैं किसी और वीडियो में। चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, इसमें इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।